दोस्तों आप देख रहे हैं स्कीन पर कलर्फुल बजीस के पठ्थे जो हमने हमारी कॉलोनी में ब्रीट करके निकल वाए हैं दोस्तों एक अच्छी पैरिंग लगा के कि देखें दोस्तों कितने बेस्ट कलर में कलर्फुल बजीस हमारी कॉलोनी में पठ्थे निकले हुए है दोस्तों यह लुटिनों की फिमेल दिख रही है उसी के वह मठ्थी पे दो पठ्थे है अलाके उस दिन कुछ गल्टी के कारान इसका मेल कॉलोनी से बाहर निकल गया और पूर गया दोस्तों अभी यह फिमेल सिंगल हो गई है अभी हमें इसके लिए एक मेल लाना परेगा दोस्तों इसने बारी भी प्रीट की थी और इसने अच्छे कलरफुल बच्चे निकाले थे यह तिन बच्चे निकाले थे दोस्तों जो के दो बच्चे ताप उसके मठ्की को पर बैठे हुए देख रहे है दोस्तों ब्रीडिंग कराने के लिए सबसे ज्यादा महत्व है अपने परिंडों की खोराग आप इसनी अच्छी खोराग उन्हें खिलाएंगे और उन्हें अच्छी खोराग देगे और केल्सम विटामिन शबका ख्याल राखेंगे तो बहुत अच्छी आपके परिंदे ब्रीट करेंगे दोस्तों कि यह देखें यह समय भी सिर अंदे डीदी अच्छी आइज दोस्तों और एक विए वह बहुत ही अग्रेसिव हो गया दोस्तों के कॉलोनी में लड़ाई जगडा मार पिड़ करती है दोस्तों एक पठ्छे को भी उसमें बूरी तरह मारा है दोस्तों यह जो दिख रही है यह फिमेल बहुत एग्रेसिव हो गई है और उसने पठ्ठा यह देखे सरफे चोट खाया होगा पठ्ठा आपको दिख रहा होगा उसको उसने बहुत मारा है हलाकि यह मटकी मैसे उसने गुष्के मार के बाहर उसने काये दोस्तों दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ही ज्यादा महनत होती है दोस्तों ताब वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें और एक प्यारा सा कमेंट करें और शेयर भी कर दिया करें दोस्तों क्योंकि ब्रेडिंग के मोड़ में आते हैं परिंदे बहुत यह ज्यादा एक्रेसिव हो जाते हैं और अपने खुद के बच्चों को मार के मठकियों में से बाहर फैंक देते हैं अभी गर्मी के मौसम में हरा धनिया फुदीना जो कोथमिर बोली जाती है वो सारी चीजे अपने बजरी पैरोड को या कोई से भी परिंदे आपने रखते हैं कौकाटे ले लाउगठ है आप जरूर दीजिए तो, तो अगर आपने भी अपने घर पे बजरी पैरोड रखे है अभी गर्मी का सिजिन सुरू हो चुका है तो उने ग्रीन फूट यानि के अहरी सब जहां जरूर दे आपने अपने आपके परिंदे जो आपने की मात्रा है वो बरकरार रहेगी और आपने आपके परिंदे जो हाफते हैं वो मोख ला रखके जो जो से सांस लेते हैं वो ऐसे नहीं करेंगी मैं अभी गर्मी के सीजन में डेली देता हूँ राधनिया पुदीना ये सारी चीज़े कुछ ना कुछ देते रहना चाहिए चाहिए आपके परिंदों के सिहत बरकरार रहे और उनके सरी में पाने की कमी ना हो चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिए दोस्तों